नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel online study lovers की पाठशाला। My dear friends, जैसा कि आप सबके कमेंट्स मैंने देखे थे और सबसे ज़्यादा डिमांड थी आपकी वो Contemporary writers को लेकर थी, तो आज हम Contemporary writers को ही शुरू करने जा रहे हैं और जब तक कि एक एक राइटर को हम Contemporary एज से डिस्कस नहीं कर लेंगे हम अपनी इस सीरीज को स्टॉप नहीं करेंगे। ठीक है, एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सबसे करेंगे कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें ताकि वो भी जो है इसका लाभ उठा सके। और फिलिप लार्किन से रिलेटेड जो भी पॉइंट आपके एग्जाम में बन सकते हैं उन सबको हमने इस वीडियो में शामिल करने की कोशिश की है। तो सबसे पहले एक ओवरव्यू जानेंगे। फिलिप लार्किन जो थे हमारे Contemporary एज से बिलोंग करते थे और इनकी जो जन्म था वो 1922 में और इनकी डेथ 1985 में हुई थी। इनका जन्म जैसा कि आप देख सकते हैं 9 अगस्त 1922 को रेड फोर्ट कन्वेंट्री यूनाइटेड किंगडम में हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो 2 दिसंबर 1985 को किंगस्टन अपॉन हल जो यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत आता है वहीं पर इनकी मृत्यु हुई थी। तो इनका जो रेस्टिंग पैलेस था वो था कटिंघम म्यूनिसिपल सिमेट्री। और इनके पेरेंट्स की यदि बात करेंगे तो इनके पेरेंट्स, इनके फादर थे सिडनी लार्किन जो 1884 से 1948 तक जो है उनका जो राइटिंग पीरियड था वो था। और इवा इमली डे इनकी माता का नाम था जिनका जन्म 1886 में और डेथ 1977 में हुई थी। आफ्टर that इनको शेक्सपियर प्राइज से नवाजा गया। इनकी एजुकेशन थी यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड से, इन्होंने सेंट जॉन्स नाम के कॉलेज से अपनी जो एजुकेशन थी उसको गेन किया। अगर इनके हम ऑक्यूपेशन की बात करेंगे तो इनका ऑक्यूपेशन जो था मुख्य रूप से वो एक इंग्लिश पोइट, नॉवलिस्ट और सबसे बड़ी बात लाइब्रेरियन थे। इस पॉइंट्स को दोस्तों आप अपने दिमाग में लॉक कर लें, बहुत सारी चीज़ें इससे आगे हम बताने वाले हैं आपको। His first book of poetry, जो उनकी पहली बुक थी पोइट्री की, तो वो थी नॉर्थ शिप, जो 1945 में पब्लिश हुई थी और उसके दो एडिशन जो है, दो नोवेल उसके साथ में पब्लिश हुए थे, जिसे 1946 में पब्लिश हुआ था जिल और 1947 में पब्लिश हुआ था a girl in winter. After that Larkin came to prominence in 1955 with the publications In the Morning and I Will of his second collection of poems, The Less Deceived, followed by The Wisdom Wedding and 1964 में High Windows.
अगर बात करेंगे तो उनकी जो ख्याति, उनको जो एक प्रसिद्धि मिली थी वो 1955 में मिली थी, जब उनकी जो, अ, in the morning and I will of his second collection, जो I will था उनकी जो सेक मतलब सेकंड पोएम का कलेक्शन था वो, तो उसमें जब जो पब्लिश हुआ था उस समय इनको ख्याति मिली। The less deceived, और जो टाइटल था वो था लेस डिसीव्ड। ठीक, ये सभी जो है 1974 में पब्लिश हुए थे। और उसके बाद में उन्होंने ग्रेजुएशन की और आफ्टर ग्रेजुएशन, अ, जो उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की थी 1943 में, और वो जो है इंग्लिश लिटरेचर से उन्होंने उसको गेन किया था। उसके बाद में जो है वो एक लाइब्रेरियन जो है बन चुके थे। तो यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि what incident is associated with the Philip Larkin to become the English librarian. Next question आपका होगा, he was offered but declined the position of poet laureate in 1984 following the death of Sir John Benjamin. जो सर बेंजामिन थे उनकी डेथ पर जो उनको पोइट लॉरेट की एक ऑफर किया गया था पोइट लॉरेट के लिए, तो उन्होंने 1984 में उस पद को जो है डिक्लाइन कर दिया, यानी कि उसको इनकार कर दिया। 1940 में उन्होंने जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया था और ठीक उसके बाद में एक साल बाद में जो वर्ल्ड वार था वो शुरू हो गया, यानी अचानक से वर्ल्ड वार छिड़ गया, वर्ल्ड वार ब्रोक आउट। और आफ्टर that 1943 में उन्होंने जो अपनी ग्रेजुएशन थी उसको फाइनल कर लिया। And having dedicated much of time to his own writing was greatly surprised at being awarded a first class honours degree. और उन्होंने जो बहुत सारा समय था वो अपनी राइटिंग्स को दिया, आ, तो उसके बाद उन्होंने एक बहुत बड़े सरप्राइज के रूप में जो है वो, अ, प्रख्यात हुए और उन्होंने जो है फर्स्ट क्लास से ऑनर्स डिग्री के साथ में जो अपनी जो ग्रेजुएशन थी उसको फाइनल किया था। 1968 में Larkin was offered the OBE, जिसका मतलब होता है ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर, यानी कि एक बहुत ही स्पेशल अवार्ड ये ब्रिटिश जो साहित्य है उसमें होता है ओबीई।
order of British Empire, तो उसको जो है उन्होंने इसको भी डिक्लाइन कर दिया। यानी पहले तो उन्होंने पोइट लॉरेट को डिक्लेयर डिक्लाइन किया था और उसके बाद में उन्होंने इसको भी डिक्लाइन कर दिया। Later in life he accept the offer of being made companion of honour, यानी उसके बाद में उन्होंने केवल एक्सेप्ट किया कि वो जो है कंपेनियन ऑफ ऑनर जो है उसको एक्सेप्ट करते हैं। 1973 की बात करेंगे, उनको fellowship at All Souls College के मतलब एक विजिटिंग फेलोशिप अवार्ड था, उसको जो है उससे उनको नवाजा गया ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा। उनके दो एकेडमिक टर्म्स थे जो जैसे कंसल्ट ऑक्सफोर्ड्स और बॉडलियन लाइब्रेरी, और जो कॉपीराइट लाइब्रेरी थे उसके लिए इसको जो है इसका जो विजिटिंग फेलोशिप था एट ऑल सोल्स कॉलेज उसको नवाजा गया। 1982 में लार्किन 60 वर्ष के हो गए और यहीं से जो है उनका जो सिग्निफिकेंटली कलेक्शन था एसेज का, जिसका टाइटल था एट 60, जिसको थ्वेसिया के द्वारा पब्लिश किया गया था और बाद में फेवर एंड फेवर के द्वारा पब्लिश किया गया था, तो उसको काफ़ी जो है महत्व दिया गया। आगे बात करेंगे द जो उनका कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ से वर्क की बात करेंगे, जो इम्पोर्टेंट वर्क है जहाँ से भी क्वेश्चन आने की संभावना है उसको हमने रखा है। तो the North Ship the Fortune Press 1945 में, जो कि पोएट्री है और ट्वेंटीथ पोएम्स थी, प्राइवेटली प्रिंटेड हुई थी 1951 में, वो भी एक पोएट्री थी। आफ्टर दैट उसके बाद में High Windows and Favour and Favour, इसको हमने ऊपर डिस्कस किया था 1974 में, जो कि एक पोएट्री थी। और द फॉर्च्यून प्रेस 1946 में आया था और a girl in winter and Favour and Favour 1947 में आया था, जो कि एक फिक्शन थे। तो माय डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार। Finally thanks for watching this video.